तो जय हिंद, स्वागत है मेरे channel defence and sports army में। और फ्रेंड्स फाइनली दोस्तों आज ASSAM RIFLES RADIO OPERATOR का जो कि फिजिकल हुआ है दोस्तों, उसका TRADE TEST का दोस्तों हमारे पास क्वेश्चन आ चुका है सुखोवी सेंटर में। दोस्तों सबसे पहले बात मैं आप लोग को बता दूँ कि TRADE TEST दोस्तों बहुत ही हार्ड लिया जा रहा है और दोस्तों बिल्कुल आउट ऑफ सिलेबस क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। जैसे कि आप लोगों ने काफ़ी सारी वीडियोस देखी होगी, लेकिन वीडियो में कुछ क्लियर नहीं था, कुछ क्वेश्चन भी क्लियर नहीं थे कि किस प्रकार के क्वेश्चन पूछ रहे हैं। तो अभी दोस्तों हमारे काफ़ी सारे कैंडिडेट से बात हुई है, कुछ मेरे फ्रेंड्स भी गए थे, तो अभी मेरी उनसे बात हुई है दोस्तों। आज का मैं बताऊं तो आज जैसे 2 सितंबर का दोस्तों जिनका फिज़िकल था बिहार और यूपी वालों में से, तो दोस्तों मैं बता दूं कि आज की जो कि खबर है फिज़िकल के बाद जो आपकी आप लोग का TRADE TEST लिया गया है, लगभग आप लोगों का शाम को 3 बजे से TRADE TEST है जो आपका कंडक्ट करवाया गया है। तो दोस्तों TRADE TEST में काफ़ी सारे बच्चे फेल हुए हैं और लगभग मैं आप लोग को एक अप्रॉक्स एस्टिमेट बता देता हूँ। लगभग दोस्तों 110 का जो बैच था उसमें से मात्र और मात्र दोस्तों 21 बंदों का TRADE TEST क्वालिफाई हुआ है। ठीक है दोस्तों, तो कहीं ना कहीं दोस्तों ये बहुत कम बच्चे वहाँ से पास किए गए हैं, लगभग बच्चे फेल किए जा रहे हैं। और फेल में दोस्तों कुछ ऐसे बच्चे भी फेल हुए हैं जो लास्ट ईयर दोस्तों ई एफ एस ट्रेड में क्वालिफाई थे, वो इस बार रेडियो ऑपरेटर में फेल किए गए हैं। अब मैं बताऊं दोस्तों ऐसा क्यों हो रहा है। दोस्तों कुछ क्वेश्चन ऐसे आ रहे हैं, कुछ नहीं दोस्तों काफ़ी सारे कुछ क्वेश्चन ऐसे पूछे जा रहे हैं जो आउट ऑफ सिलेबस है। अब दोस्तों मैंने जैसे कि आपने लास्ट ईयर आपने पढ़ा ही होगा या फिर लास्ट ईयर हम हमारे TRADE TEST में आपको पता ही होगा कि एम सी बी, ठीक है, करंट, फ्यूज़, वायर, ये सब, इंसुलेटर, कंडक्टर, ये सब पूछा गया था। लेकिन दोस्तों इस बार ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। आज का मैं आपको बता दूं क्वेश्चन दोस्तों यूपीएस और कंप्यूटर के बारे में पूछा जा रहा है। अब क्वेश्चन क्या है दोस्तों ये आप लोग समझ लो। यहाँ पे बस मैंने सिर्फ टॉपिक लिखे हैं ताकि आपको बेस पता चल जाए। ठीक है, ये टॉपिक बेस है, ये क्वेश्चन नहीं है, इसके बेस हैं। अब मैं बताता हूँ क्वेश्चन पूछे क्या गए हैं। सबसे पहले दोस्तों यूपीएस से क्या क्वेश्चन पूछा गया है कि यूपीएस में जो पावर होती है वो पावर सप्लाई कहाँ से आती है। ठीक है, दूसरी दोस्तों कंप्यूटर से पूरा पूछा जा रहा है कि जो कंप्यूटर का जो प्रो, प्रोग्राम है वो कैसे किया जाता है, कंप्यूटर काम कै, कैसे करता है। ठीक है, उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आईसी चिप के वगैरह के फुल फॉर्म पूछे जा रहे हैं दोस्तों, फुल फॉर्म पढ़ लें। वहाँ पे रैम, रोम, सीडी और आईसी के बारे में दोस्तों फुल फॉर्म पूछा गया है। और दोस्तों सबसे मेन चीज़ दोस्तों एक क्वेश्चन है जो कि दोस्तों ये वाला कि वीएफएक्स, वीएफएक्स दोस्तों आपने पता ही होगा, जो मेरे भाई रेडियो एंड टेलीविज़न ट्रेड में थे आप लोगों को पता ही होगा वहाँ पे रेडियो और टेलीविज़न ट्रेड होगा। तो दोस्तों उनके लिए वीएफएक्स का और एलईडी के बारे में दोस्तों पूछा जा रहा है कि एलईडी स्क्रीन और वीएफएक्स कैसे काम करता है। ठीक है, एक क्वेश्चन दोस्तों जो कि इलेक्ट्रिसिटी से था दोस्तों, सप्लाई, सप्लाई क्या है दोस्तों, बहुत सारे कैंडिडेट्स को यहाँ पे कंफ्यूजन हो रही है कि सप्लाई क्या है। तो दोस्तों एक इलेक्ट्रिसिटी जब अपने एक पाथ पे फ्लो करती है तो उसे हम सप्लाई बोलते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों मैं पहले बता दूँ आउट ऑफ सिलेबस के भी क्वेश्चन थे कुछ, क्योंकि दोस्तों किसी ने भी कंप्यूटर के बारे में इतना नॉलेज नहीं है वहाँ पे कि आपसे कंप्यूटर के भी क्वेश्चन पूछे जाएंगे, किसी को भी ये पता नहीं था। दोस्तों वहाँ पे कीबोर्ड और माउस के बारे में भी पूछा जा रहा है। सबसे बड़ी चीज़ तो यहाँ पे ये है कि कीबोर्ड माउस के बारे में भी वहाँ पे पूछा गया है। सेवेंथ क्वेश्चन दोस्तों वहाँ पे आपको इलेक्ट्रॉनिक मैग्नेटिक फील्ड क्या होती है दोस्तों, ये रेडियो और टेलीविज़न वालों, ओ सॉरी ये रेडियो ऑपरेटर वालों के लिए क्वेश्चन था कि इलेक्ट्रोमैग्नेट वेव्स किस प्रकार से काम करते हैं, ठीक है। तो आपको ये वहाँ पे डिफाइन करना था। तो दोस्तों वहाँ पे मैंने कोई कैंडिडेट से पूछा तो दोस्तों हाँ वहाँ पे रेडियो रखा हुआ है, वहाँ एक रेडियो का सेटअप आपके सामने रखा हुआ है और जो कि आपके सामने जो इंटरव्यू ले रहा है वो दोस्तों वहाँ पे बोला जा रहा है कि अगर आप वहाँ पे कोई सवाल का जवाब दे रहे हो तो आप वहाँ पे आपको वो कोई और सवाल भी करने लग जाएगा। तो दोस्तों काफ़ी सारे कैंडिडेट्स की मेरे पास दोस्तों रिक्वेस्ट आ रही है कि सर TRADE TEST के बारे में सर बताइए बताइए सर। दोस्तों TRADE TEST के बारे में दोस्तों मैंने पहले ही बता दिया, क्वेश्चन आपको कहीं से भी पूछ देंगे, बिल्कुल भी ऐसा मत सोचो कि आप लोगों को एमसीबी फ्यूज़ वगैरह के बारे में पूछेंगे, बिल्कुल नहीं। आप लोगों को तैयारी करनी है हर फील्ड से, आपको कंप्यूटर का भी बिल्कुल अच्छे से नॉलेज आपको लेकर के जाना है। अभी जितने भी मेरे भाई रेडियो ऑपरेटर और लाइनमैन वालों के लिए जितने भी भाई हैं, जितने भी, चाहे वो टेलीविज़न ट्रेड से हो चाहे वो किसी भी ट्रेड से हो, तो आपको जहाँ से भी नॉलेज मिल रही है वहाँ से आप लोग किसी एक के भरोसे मत बैठो, ठीक है। और जो भी है दोस्तों रैम रोम सीडी इन सब के फुल फॉर्म के बारे में पता करो और आप लोग तैयारी अच्छे से करो, ठीक है दोस्तों। और मेरे को दोस्तों कल भी कुछ क्वेश्चंस मिलेंगे, वो क्वेश्चंस की भी मैं आप लोग को वीडियो बना करके अपने चैनल पर डाल दूँगा दोस्तों, ठीक है। जय हिंद।